नहीं है आज हम एक एसलिपेस का मैं डिवो करके बताऊंगा आप लोगे बीच में और बहुत ही सांदार प्रोड़क्ट है उसके बारे में आज हम उपन करते हैं उपन करकी तो इसे एक पीस मैंने निकाला इसको दुबारा इसको मैंने लॉक भी कर दिया क्या दुबारा इसक यह बिल्कुछ सुखा हुआ है अदर में आप देख सकते हैं मैं इसको फिर से वाफन करता हूं इसका डबग लॉकिंग है देख सकते हैं यह बिल्कुछ सुखा हुआ है तो इसको अदर पानी रालते हैं कितने में डालें इसको में कितना डाले थें परचीज कितने में यह बिल्कुल यह बिल्कुल यह सुखा हुआ है और इस पर ती से मिल मैंने डाला और भी डाल खे देख सकते हैं अगर 25 बिलड आता है 30 भी आ सकता है 40 भी आ जागता है चालीस डाल के देखते हैं यह होगा उस से स्टेज में जागता है 50 से में क्या डालें पानी डाल के देखें कुछ दे रुख जाहिए इस वाद यह भी पुलड ड्राइब देख सुख जाहिए जाल यह तहां अभी ड्राइब अभी ड्राइब इसमें से जोबित्ति पानी निकाल देगा उसको पांशुर के भी डिखे करते निकाल सकते हैं के अदर पानी नहीं है इसके जहाना है जेल निकरता है उसको मोपीन करके इसको भी देखते हैं है क्या है इसका फर्स्ट लेयर है बिल्गुल कोटे ने आप देख सकते हैं न कोटे पाचानते हैं जो भी लोग तब देख सकते हैं देखे क्या है कोटे कोई प्लास्टिक नहीं है इसका फर्स्ट लेयर है जो एंटी रेडियसन के काम करता है इसका दूसरा लेयर देखे इस तरीके से यह क्या है तिसरा लेयर है यह भी कॉटे ने बिल्कूल सुखा हुआ है चौथा लेयर में आप देखते हैं प्लांट एस्ट्रेक्ट जिल डला हुआ है इसे कोई नुक्सान नहीं करता है बॉडिंग के लिए देख रहा है इतना लेयर मैंने देखा चौथा यह आपका पाच्मा लेयर है इस तरीक से छठा लेयर हुआ और सातमा लेयर यह आपको सिंथेटिक है यह कोई प्लास्टिक नहीं है इसका अगर डेमो देखना है तो पानी को गर्म कीजिए उस पर इसको डाल दीजिए और इससे जो वास होगा वह बहार आना शुरू हो जाए क्योंकि कोई प्लास्टिक नहीं है एक मिनट इसको फानी है ना इसम इसको डाल कर देखते हैं कि उस्टिर्गवादी पूड़ा यह जोर करनेगा कि अब समझ सकते हैं मैंने को नेप्तिन का डेमो दिया कैसा रहा है क्या इस घर का यूज है क्या इससे बच सकते हैं यूट्रस कैंसर से जान से फर्टिलिटी से बहुत सारे बीमानी से कर बचना है यह नेप्तिन को जरूरी इसकी है आपने आज देख लिया इस टेपनी का क्या हल है ओके